शुक्रवार को सुप्रीम कोट में पुलिस कस्टडी में हुई माफिय आतिक एहमद और अश्रफ एहमद की हत्या के मामले में सुनवाई हुई दरसल इस मामले में जाच करवाने के लिए अतिक की बहन नूरी की और से सुप्रीम कोट में याचिका दायर की गई थी सुप्रीम कोट ने मामले में सुनवाई करते हुए यूपी सरकार को जम कर फटकार लगाई है सुप्रीम कोट ने सवाल किया कि अतिक्य मडर के वक्त कई पुलिसकर में उसकी सुरक्षा में तैना थे बावजुदिस की शूटर्स ने आके उसे मार दिया आखिर ऐसा कैसे संभव हुआ कोट ने ये भी कहा कि ऐसी घटनाओं से जनता का पुलिस पर विश्वास कम होता है आईए अब आपको बताते हैं सुप्रीम कोट की एहम टिपडियों के बारे में सुप्रीम कोट का मानना है कि ऐसे मामलों में पुलिस की भूमी का भी हो सकती है सुप्रीम कोट ने कहा कि अगर जेल में या पुलिस की हिरासत में रहते हुए किसी की हत्या हो तो ये विवस्था में लोगों का विश्वास कमजोर कर देता है कोट ने ये भी सवाल उठाया कि अतिक की हत्या करने वालों को कैसी पता था कि उसे कहा लिजाया जा रहा है सुप्रीम कोट ने मुकदमी की स्थिती जानने के लिए यूपी सरकार को चार हफते का समय दिया है सुप्रीम कोट ने अतिक के दो नाबालिक बेटों की च्राइल्ड केर होम में होने पर भी टिप्पनी की और कहा कि अगर उनके परिवार का कोई सदस्य है उनका खयाल रख सकता है तो उन्हें परिवार को सौम देना चाहिए कोट ने कहा कि इस मामले में डीजीपी या अन्यवरिष्ट अफसर द्वारा हलफ नामा दायर किया जाए इसके अलावा यूपी के एड़्वुकेट जनरल का भी बयान दर्ज होना चाहिए कोट ने ये भी कहा क्योंकि राज्य पहले ही जहां चायो गठित कर चुका है इसलिए कोट सिर्फ दिशा निर्देश पर ही सुनवाई करेगा और राज्य सरकार से भी उसी पर सवाल किये जाएंगे